आरपीएस ज्योतिष में आपका स्वागत है। मैं हूं अंजलि, मेरे साथ मौजूद।
दोस्तों, जय शंकर की। मैं हूं आपके साथ रघुनाथ प्रसाद शास्त्री। बन गया गजलक्ष्मी राजयोग। इन पांच राशि वालों के पास खिंचा चलाएगा पैसा, बरसेगी मां लक्ष्मी की विशेष कृपा। आइए जानते हैं कौन सी राशि के जातक के पास खींचा चलाएगा पैसा और मां लक्ष्मी की बरसेगी विशेष कृपा। मेष राशि के जातकों के लिए सूर्य का परिवर्तन बारहवें घर में हो रहा है। विद्यार्थियों के लिए समय काफी अच्छा रहने के आसार हैं। हालांकि ऐच्छिक परिणाम हासिल करने के लिए कड़ी मेहनत भी करनी होगी। वर्तमान नौकरी से संतुष्ट जातकों के नए और बेहतर अवसर हो सकते हैं, लेकिन प्यार के मामले में तकरार बढ़ने के भी आसार बने हुए हैं। आपके लिए सलाह है कि अपने साथी की भावनाओं को आहत न करें, ना ही उनके साथ किसी भी प्रकार की बहसबाजी में पड़ें। और यदि आप चाहते हैं आपका किसी तरह से भी बुरा ना हो, सिर्फ अच्छा हो, तो इस मंत्र का जप भी कर सकते हैं। ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः। इस मंत्र का एक माला जप करें और पुरोहित को केला नारियल का दान करें। ऐसा करने से मेष राशि के जातकों को कुछ ज़्यादा ही अच्छा लाभ मिल सकता है। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। ग्यारहवें स्थान में सूर्य परिवर्तन आपके लिए अच्छा रहने के आसार हैं। संपत्ति खरीदने का योग भी बन रहा है। यदि किसी परियोजना में निवेश करना चाहते हैं तो उसके लिए भी समय काफ़ी शुभ है। यदि लंबे समय से दोस्तों के साथ मस्ती नहीं की तो यह समय दोस्तों के साथ अच्छा समय व्यतीत करने के लिहाज से काफ़ी अच्छा है और आपके लिए काफ़ी बेहतर भी कहा जा सकता है। और यदि आप चाहते हैं कि आपका जो कुछ भी बिगड़ा हुआ है वह सभी बन जाए तो इस मंत्र का जप करें। ओम भौम भौमाय नमः। इस मंत्र का एक माला जप करें। मंदिर में लड्डू का भोग लगाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। आइए जानते हैं मिथुन राशि के जातकों के लिए सूर्य का परिवर्तन होने से क्या लाभ होने वाला है।
दसवें भाव में सूर्य आ रहा है। यह परिवर्तन व्यवसायिक दृष्टि से आपके लिए काफ़ी अच्छा है, विशेषकर फाइन आर्ट क्षेत्र से जुड़े जातकों के लिए तो बहुत ही भाग्यशाली कहा जा सकता है। आपको इसमें अपनी कला में महारत के साथ प्रसिद्धि भी प्राप्त हो सकती है। अभियान एवं संचार क्षेत्र के, अभिनय और संचार क्षेत्र के काम करने वाले मिथुन जातकों के लिए भी समय काफ़ी शुभ रहने का आसार दिख रहा है। और यदि आप चाहते हैं कोई भी दिक्कत आपके साथ ना आए तो इस मंत्र का जप करें। ओम शुम शुक्राय नमः। और चावल, दूध, दही का दान करें, बेहतर होगा। आइए जानते हैं कर्क राशि के जातकों का ये परिवर्तन कैसा रहने वाला है। सूर्य अपनी राशि से नवे घर में प्रवेश कर रहा है, जो कि पिता के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। यदि पिछले कुछ समय से आपके पिता स्वास्थ्य, पिता का स्वास्थ्य ठीक नहीं है तो उनका स्वास्थ्य सूर्य के प्रभाव से बेहतर होगा। इस समय आपका रुझान धार्मिक कार्यों की ओर अग्रसर होने की संभावना है, क्योंकि सूर्य क्रूर ग्रह माने जाते हैं। अतुरु यह समय आपके लिए, छोटे भाई बहनों के लिए शुभ नहीं कहा जा सकता हो, है। हो सकता है उनके साथ आपका मनमुटाव हो या उन्हें किसी अन्य परेशानी का सामना करना पड़े। यदि हर प्रकार की समस्याओं से बचना चाहते हैं तो इस मंत्र का जप करें। ओम शम शनिश्चराय नमः। और भगवान आशुतोष का रुद्राभिषेक भी करें। आइए जानते हैं सिंह राशि के जातकों का या के लिए या परिवर्तन कैसा रहने वाला है। आपके राशि स्वामी सिंह राशि से परिवर्तित होकर अष्टम भाव में आ रहे हैं। आपको किसी करीबी को स्वास्थ्यगत परेशानियों से दो चार होना पड़ सकता है। आंख व हड्डियों से संबंधित रोगों से विशेष रूप से सावधान रहने की आवश्यकता है। जरा सी भी लक्षण दिखाई दें, चिकित्सक के परामर्श लेने में किसी तरह की लापरवाही न बरतें। इस समय आर्थिक रूप से भी आपके खर्चों में बढ़ोतरी हो सकती है, इसलिए अपने जेब का भी ध्यान रखें और सोच समझकर आवश्यक वस्तुओं पर धन खर्च करें, यही बेहतर होगा। और यदि आप चाहते हैं किसी तरह की दिक्कत आपके साथ बिल्कुल ना आए तो इस मंत्र का जप करें। ओम बुद्धाय नमः। प्रतिदिन एक माले का जप करें और गणेश जी की आराधना करें और दुबी गणपत में चढ़ाएं, दुर्वा घास जो है वो गणपत पर चढ़ाएं और उनका मनन करें।
आइए जानते हैं कन्या राशि के लिए यह परिवर्तन कैसा रहने वाला है। सातवां स्थान दाम्पत्य जीवन को प्रभावित करता है या विवाह का स्थान माना जाता है। सूर्य परिवर्तित होकर आपकी राशि से सप्तम भाव में ही आ रहे हैं, इसलिए इस समय अपने संबंधों को लेकर थोड़ी सतर्कता बरतें। जीवन साथी के साथ किसी तरह वाद विवाद न करें और न ही किसी भी तरह की भावनाओं, उनकी भावनाओं को आहत होने दें। हालाँकि सुदूर क्षेत्र में व्यवसाय करने वालों को इस समय लाभ प्राप्त कर सकते हैं। कुल मिलाकर सूर्य का यह परिवर्तन आपके लिए व्यक्तिगत जीवन में नकारात्मक तो व्यवसायिक जीवन में सकारात्मक परिणाम देने वाला रह सकता है। और यदि आप चाहते हैं जो नकारात्मक प्रभाव है वो नष्ट हो जाए तो इस मंत्र का जप करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। ओम राम रावे नमः। और मूली दान करें। आइए जानते हैं तुला राशि के जातकों का के लिए यह परिवर्तन कैसा रहने वाला है। आपकी राशि से सूर्य का परिवर्तन छठे घर में हो रहा है, जिसका आपकी राशि पर नकारात्मक प्रभाव पड़ने के आसार हैं। अपने खर्चों पर नियंत्रण रखने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें। बुखार, सिरदर्द, आंख संबंधी संक्रमण का शिकार बन सकते हैं। अपने रोग प्रतिरोधक क्षमता को बेहतर करने के लिए अपने खान पान संबंधी आदतों में सुधार कर सकते हैं। यदि न्यायालय में आपका कोई मामला विचाराधीन है तो आपका पलड़ा भारी हो सकता है। और यदि आप चाहते हैं किसी तरह की दिक्कत आपके साथ न हो तो इस मंत्र का जप भी कर सकते हैं। ओम केम केतवे नमः। और सूक्ष्म जीवों की सेवा भी करें। आइए जानते हैं वृश्चिक राशि के जातकों का या लिए या परिवर्तन कैसा रहने वाला है। राशि से पंचम स्थान पर सूर्य का आना आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली कहा जा सकता है। कामकाजी जीवन भी काफ़ी अच्छा रहने के आसार हैं। समय रहते लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। सार्वजनिक क्षेत्र में कार्यरत जातकों के लिए बहुत ही शुभ समय। संतान पक्ष की ओर से भी आपको शुभ समाचार मिल सकता है। वृश्चिक राशि के बालक इस समय काफ़ी ऊर्जावान और उत्साही होंगे। आपका आत्मविश्वास भी सूर्य के प्रभाव से चरम पर रहने के आसार दिख रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको हर प्रकार से सब कुछ अच्छा मिले तो इस मंत्र का जप करें। ओम घृणे सूर्याय नमः। गुड़ गेहूं का दान भी कर सकते हैं। आइए जानते हैं धनु राशि के जातकों के लिए या परिवर्तन कैसा है।
लंबे समय से यदि आप अपने परिवार को समय नहीं दे पा रहे हैं तो परिजनों के साथ एक बेहतर समय बिता, व्यतीत करने को मिल सकता है। चतुर्थ भाव में सूर्य का दाखिल होना इस, इसी का संकेत है। सरकारी नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी यह काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। अपना घर बनाने का सपना यदि संजो रखा है तो प्रयास सफल हो सकते हैं। वाहन यदि आदि की खरीदारी करना चाहते हैं तो उसके लिए भी समय काफ़ी शुभ है। कुल मिलाकर हर क्षेत्र में आप अपने आत्मबल से सफलता प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं जो भी आंशिक रूप से दिक्कत आ रही है वो भी दिक्कत ना आए तो इस मंत्र का जप करें। ओम नमः शिवाय। दूध चावल का दान करें, रुद्राभिषेक करें, आपके लिए बेहतर होगा। आइए जानते हैं मकर राशि के जातकों का ये राशि परिवर्तन से क्या होने वाला है। मकर राशि के लिए तीसरे स्थान पर सूर्य आएंगे, जो कि आपके लिए शुभ संकेत नहीं है। भाई बहनों के स्वास्थ्य के प्रति आप चिंतित हो सकते हैं या फिर उनका गलत संगत में पड़ना और आपकी बातों को नज़रअंदाज करना भी आपको कर सकता है। पिता के स्वास्थ्य को लेकर भी आप परेशान हो सकते हैं। दूसरों की देखभाल करते करते आप स्वयं कब बीमार हो होंगे आपको इसका अंदाज़ा नहीं होगा, इसलिए अपनी सेहत के प्रति भी सचेत रहें। छोटी मोटी यात्रा के योग भी आपके लिए बनेंगे। कुल मिलाकर सूर्य का यह परिवर्तन आपके लिए परेशानियां लाने वाला है, लेकिन परेशान बिल्कुल ना हो। यह दौर लंबे समय तक नहीं चलने वाला है और यह उपाय करें जिससे कि आपकी परेशानी दूर हो सकती है। इस मंत्र का जाप करें। ओम अंग अंगाकराय नमः। और हनुमान जी की उपासना करें। मसूर की दाल गुड़ दान करें, आपके लिए बेहतर होगा। आइए जानते हैं कुंभ राशि के लिए यह परिवर्तन कैसा रहने वाला है। अपनी राशि दूसरे घर में सूर्य का परिवर्तन हो रहा है। सूर्य चूंकि क्रूर क्रूर ग्रह माने जाते हैं, दूसरे भाव में यह आपकी वाणी को प्रभावित कर सकते हैं। इस समय आप अनावश्यक विवाद में फंस सकते हैं, पड़ सकते हैं, जिसका असर आपके संबंधों पर भी नकारात्मक रूप से पड़ सकता है। आपकी बातें आपके साथी की भावनाओं को ठेस पहुंचा सकती हैं। कुल मिलाकर इस समय आपको अपनी वाणी नियंत्रण करने की आवश्यकता है। और यदि आप चाहते किसी तरह की दिक्कत ना आए तो इस मंत्र का जप भी कर सकते हैं। ओम गुरुवे नमः।
और पीली वस्तुओं का दान करें, गुरुजनों का आशीर्वाद लें। आइए जानते हैं मीन राशि के जातकों के लिए यह परिवर्तन कैसा रहने वाला है। कुंभ से परिवर्तित होकर आपकी ही राशि में सूर्य का प्रवेश हो रहा है, जहां बुध पहले से ही विराजमान है, लेकिन शुक्र वक्री अवस्था में गोचर कर रहे हैं। ऐसे में सूर्य का आना आपके स्वास्थ्य का संबंधों में तो परेशानी खड़ी करेगा ही, साथ ही आपके व्यवसाय में भी इसके नकारात्मक प्रभाव पड़ने की संभावनाएं बनी हुई हैं। इसके लिए सिर्फ एक ही छोटा सा उपाय है, इसे कर सकते हैं। ओम शुक्रा सुम शुक्राय नमः और महामाया के दर्शन करें। चावल।